स्वागत है दोस्तों आप सभी का akindia यूट्यूब चैनल में। जी हां दोस्तों, रेलवे आरपीएफ परीक्षा ग्रुप सी एंड डी के लिए बहुत ही बड़ी बिग अपडेट लेकर के आ गए, वो भी ऑफिशियली अपडेट लेकर के आए हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर कोई खुद से नहीं बता रहे हैं, यहाँ पर ऑफिशियली अपडेट लेकर के आए हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पर आप सभी को मेजर तीन क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे, ग्रुप सी और डी के बारे में कि रिजल्ट जो है वो कब तक आएगा, कट ऑफ क्या रहेगा और फिजिकल जो है कब से होगा। और तो इस वीडियो में पूरे डिटेल में चर्चा करेंगे इन तीन क्वेश्चन के ऊपर। तो फ्रेंड्स अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि हमें मोटिवेशन मिलते रहे और इसी तरह की वीडियो आप लोगों के लिए बनाते रहें। और चैनल पे पहली बार आए हैं तो उन लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहते हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिए। और हमारे दूसरे चैनल TECH SIRG का भी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो प्लीज़ एक बार जाइए और चैनल को देखिए, उसके बाद ही सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स बिना ज़्यादा समय गवाए आज की वीडियो को शुरू करते हैं।
SUBSCRIBE करें akindia यूट्यूब चैनल को, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको हर एक अपडेट मिलते रहे। और हमारे दूसरे चैनल TECH SIRG को भी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको हर एक टेक्नोलॉजी संबंधित खबरें मिलती रहें।
दोस्तों मैं Unacademy के ऊपर भी पढ़ाता हूं, जहां पर आप सभी को सुबह में करंट अफेयर और शाम को टॉप 25 जीके जीएस की क्लासेस चल रही है। और मैंने अभी यहां पर एनटीपीसी के लिए एक नया कोर्स लॉन्च किया है, तो अभी तक आपने मुझे फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आप सभी को एक भी पैसा देने की जरूरत नहीं है। दोस्तों सबसे पहले आना होगा हमें rpf constable की ऑफिशियली वेबसाइट के ऊपर, जहां पर आप सभी को यहां पर व्यू आंसर शीट के ऑप्शन को क्लिक करके देखना होगा। जैसे ही व्यू आंसर शीट क्लिक करके देखते हैं फ्रेंड्स, तो यहां पर आप सभी को ग्रुप सी और ग्रुप डी की जो है आंसर की यहां पर जारी कर दिया गया है, जो कि सबसे बड़ी अभी की अपडेट लेकर के आ रहे हैं। ग्रुप सी और ग्रुप डी के जो आंसर की है वो जारी कर दिया गया है। तो दोस्तों अभी तक आपने अपने ग्रुप सी और ग्रुप डी के आंसर की को नहीं देखा है तो प्लीज जाकर के देखिए, और आप नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आपका कितना नंबर आ रहा है लगभग, इसके आधार पर जो है आप सभी का कटअप भी बताया जा सकता है। और फ्रेंड्स ये पूरा का पूरा ऑफिशियली यहाँ पर बता दिया गया है ग्रुप सी और ग्रुप डी के आंसर की को लेकर के, तो अभी तक चेक नहीं किया तो जाकर चेक कीजिए। और दोस्तों मैं बता देता हूं आप सभी के कि कैसे इसको ग्रुप सी को ग्रुप डी के आंसर की को चेक करना है। तो आप जिस भी ग्रुप में हो तो सिंपली आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे फ्रेंड्स तो आपको जो है कुछ इस तरह का पेज खुल के सामने आ जाएगा। वहां पर फ्रेंड्स आप सभी को एक चीज ध्यान रखना होगा, यहाँ आप सभी को अपने रोल नंबर के लिए कि रोल नंबर जो है आपको तीन फॉर्मेट में दिया जाएगा, पहले एक कैटेगरी, फिर सेकंड कैटेगरी और फिर आप पूरा। तो फ्रेंड्स आपको पूरा का पूरा रोल नंबर में भरना जो कि आपके एडमिट कार्ड के ऊपर दिया गया था। उसके बाद फ्रेंड्स आपको अपना यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ यहाँ जारी करना है, डेट ऑफ बर्थ को आपको यहाँ कर देना है, लिख देना है। उसके बाद आपको अपना परीक्षा की तिथि डालना है, यानी कि किस डेट में आपकी जो है एग्जाम हुआ था। उसके बाद फ्रेंड्स आपको अपना बैच सेलेक्ट करना है कि आप किस बैच में जो है आपका ये आया था। अब देखना फ्रेंड्स, कोशिश कीजिएगा कि अभी चेक मत कीजिएगा क्योंकि ये जो बैच है ये अभी सेलेक्ट नहीं हो रहा है, ठीक है। तो अभी सर्वर प्रॉब्लम चल रहा है जिसके कारण से अभी बैच जो है सेलेक्ट नहीं हो रहा है। उसके बाद नीचे दिखाया गया पाठ दर्ज कीजिए, यानी कि जो ये कैप्चा है उसको सिंपली आपको इसमें लिखना है और उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पर सबमिट कर देना। जैसे ही सबमिट करोगे तो आपका जो है आंसर की यहाँ पर जारी कर दिया जाएगा। लेकिन फ्रेंड्स मैं आप सभी को फिर से बता देता हूँ, यहाँ बैच जो है सेलेक्ट नहीं हो रहा है, हाई यूजर के कारण जो है ये बैच सेलेक्ट नहीं हो पा रहा है, तो आप टेंशन मत लीजिएगा। और कभी भी फ्री टाइम में आप एक दो बार चेक करते रहिएगा ताकि आपका बैच जो है वो सेलेक्ट हो जाए। अब बात करते हैं फ्रेंड्स आप सभी से कि रिजल्ट जो है आपका कब तक आएगा। तो फ्रेंड जैसा कि आप सभी को पता है कि फेज वन का जो है ग्रुप ई का अभी जो है फिजिकल चल रहा था, तो 20 बारह 2018 को ये पेपर इसका स्टार्ट हुआ था और 23 बारह 2018 तक चला था और अभी तक इसका जो है फिजिकल चल रहा है। उसके बाद फ्रेंड्स बारी आती ए बी और एफ की। ए बी एफ की अभी तक जो है रिजल्ट भी जारी नहीं किया गया है और ना ही अभी इसका फिजिकल हुआ है। इसमें भी मोर देन बहुत सारे कैंडिडेट हैं जिनको अभी फिजिकल में लेना है, ठीक है, और इनकी परीक्षा का डेट जो यहाँ पर बताया जा रहा है। तो फ्रेंड्स उन लोगों के पास बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है जो कि ग्रुप सी और ग्रुप डी से है, क्योंकि उनका Answer key भी जारी कर दिया गया और उनके पास जो है तैयारी करने का अच्छा मौका मिल गया। तो प्लीज़ आप लोगों से इतना ही रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि नीचे कमेंट सेक्शन में अपना स्कोरिंग मार्क्स जरूर बताइएगा कि आपने कितना स्कोर किया है, ताकि आप लोगों को ही बहुत ही बेनिफिट हो सके इससे और आपके कटअप को बताया जा सके। अब देखो फ्रेंड्स ग्रुप ए बी और एफ के बारे में बता दें, अभी तक इसका Answer key जारी कर दिया गया है और इसका जो फिजिकल का डेट है फ्रेंड्स आपको जो है 20 मार्च तक जो है यहाँ पर जारी कर दिया जाएगा और 20 मार्च तक जो है आपका फिजिकल का डेट भी यहाँ पर शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा और आपको बता दिया जाएगा कि इसका जो फिजिकल ए बी और एफ का जो है कब तक होगा। उसके बाद आपका ग्रुप सी और ग्रुप डी का जो है वहाँ पर फिजिकल करवाई जाएगी। तो दोस्तों मैंने आप सभी को इस वीडियो में पूरे डिटेल्स के साथ बताया है कि कब से आपकी जो रिजल्ट आएगी और कब आपकी फिजिकल होगी और क्या कट ऑफ जाएगी, ठीक है। कट ऑफ के लिए आप लोगों को नीचे कमेंट सेक्शन बताना है। और दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं कि इस वीडियो को लाइक कीजिएगा तो हमें मोटिवेशन मिलेगी इसी तरह की वीडियोस बनाते रहने के लिए। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किया कीजिए और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और।